नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे फिजिक्स के एक टॉपिक गास के डाइवर्जेंस प्रमेय। किसी सदिश ए वेक्टर के अपसरण का किसी आयतन वी पर लिया गया आयतन समाकलन उस आयतन वी को घेरने वाले बंद पृष्ठ एस पर लिए गए ए वेक्टर के पृष्ठ समाकलन के तुल्य होता है। ठीक है, तो इसी के अनुसार इस प्रकार से इसका आएगा फार्मूला। तो यहाँ पे देखिए, सदिश ए वेक्टर सदिश ए वेक्टर के अपसरण का किसी आयतन वी पर लिया गया आयतन समाकलन उस आयतन वी यानी कि इस आयतन वी को घेरने वाले बंद पृष्ठ एस पर लिए गए ए वेक्टर के पृष्ठ समाकलन के तुल्य होता है, पृष्ठ समाकलन के तुल्य होता है यानी कि बराबर होता है। ये हमारा पहला समीकरण हो गया। अब इसी को हमें आगे प्रूव करना है। तो आगे देखिए, del vector A vector, del vector को हम इस प्रकार से शो कर सकते हैं और ए वेक्टर को हम इस प्रकार से शो कर सकते हैं। ठीक है, तो इन दोनों का आपस में गुणा होगा। तो यहाँ पे देखिए आई वेक्टर आई वेक्टर का होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, del A x upon del x, del del upon del x है और यहाँ पे ए एक्स है। आई वेक्टर आई वेक्टर का होगा तो इस प्रकार से आएगा। उसके उसी प्रकार जे वेक्टर और जे वेक्टर का होगा गुणा, तो ये आएगा। ठीक है, उसी प्रकार के वेक्टर और ये वाला के वेक्टर का होगा तो ये वाला और ये वाला गुणा होगा कि ये वाला आ जाएगा। ठीक मान, तो ये हो गया हमारा सेकेंड इक्वेशन, यानी कि हमें यहाँ पे क्या मिल गया, डेल वेक्टर और ए वेक्टर का मान मिल गया। आगे इस फार्मूला में हमें रखना है, यानी कि डेल वेक्टर ए वेक्टर का मान मिल गया हमें। अब डी वी का डी वी का मान हमें आगे मिलेगा, यहाँ पे d v is equal d x d y d z है। ठीक है, ये हमारा थर्ड इक्वेशन हो गया। अब आगे यहाँ पे ए वेक्टर और डी एस वेक्टर का हमें मान निकालना है। तो आगे देखिए ए वेक्टर, ए वेक्टर को हम इस प्रकार से शो कर सकते हैं। यहाँ पे हमने पहले किया था है ना कि ए वेक्टर को हम इस प्रकार से लिखे थे। ठीक, यहाँ पे भी ए वेक्टर को हम इस प्रकार से लिखेंगे। अब उसके बाद डी एस वेक्टर को, यहाँ पे ए वेक्टर को i cap A x, j cap A y, k cap A z लिखे थे। ठीक, उसी प्रकार D S D S vector को यहाँ पे d S x, d S y, d S z लिखेंगे। ठीक है, i cap j cap k cap भी लगाना है साथ में। तो यहाँ पे आई कैप और आई कैप का गुणा होगा तो ये वाला माना जाएगा। उसी प्रकार जे कैप और इस जे कैप का ये वाला माना जाएगा और के कैप और इस के कैप का ये वाला माना जाएगा। यहाँ तक इसका माना गया ए वेक्टर डी एस वेक्टर का। ठीक है, तो यहाँ पे क्या करना है, डी एस एक्स जो यहाँ पे मान आया है इसकी जगह हमें क्या रखना है, डी वाई डी जेड लिखना है। यहाँ पे ए एक्स हो गया है, यहाँ पे अब डी एस एक्स की जगह में डी वाई डी जेड, यहाँ पे ये ट्रिक अपना लीजिए, एक्स है तो यहाँ पे वाई जेड आ जाएगा, यहाँ पे वाई है तो एक्स जेड आ जाएगा और यहाँ पे जेड है तो एक्स वाई आ जाएगा। इसी प्रकार डी एस एक्स की जगह d y d z, d x d S y की जगह डी एक्स डी जेड और डी एस जेड की जगह डी एक्स डी वाई। ठीक है, यहाँ पे ये इसका मान तो आया ही है। तो ये हमारा हो गया फोर्थ इक्वेशन। तो इन सभी का मान जो हमें हमें प्राप्त हुआ है उसको हमें समीकरण एक में रख देना है। ठीक है, तो इस समीकरण एक में हमने सभी का मान रख दिया है, तो सभी का मान रखे हैं तो इस प्रकार से इसका होगा मान volume integration del A x upon del x plus del A y upon del y plus del A z upon del z d x d y d z equal surface integration A x d S x plus A y d S y plus A z d S z. ये हमारा पांचवा समीकरण हो गया। तो इस डायग्राम में देखिए, इस डायग्राम में सतह एस यानी कि ये वाला जो है जो है ये पूरा सतह एस है। सतह एस की एक पट्टी यानी कि ये वाला पट्टी जिसका परिच्छेद डी वाई डी जेड है के अनुदिश P one P one x one y z से P two x two y z तक समाकलन करने पर, यानी कि यहाँ तक समाकलन करने पर हम पाते हैं कि volume integration del A x upon del x d x d y d z, ठीक है। हम आ, पहले इसका मान इसका मान जो है लेकर के सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। ये volume integration del A x upon del x ये वाला, ठीक है, इसका मान लेकर के हम पहले सॉल्व कर रहे हैं। तो आगे देखिए, volume integration del A x upon del x d x d y d z is equal surface integration A x P one से लेकर P two d y d z, ठीक है। ये ए एक्स, अब इसका सॉल्व करेंगे इसको, तो सरफेस इंटीग्रेशन ए एक्स ये वाला A x P two minus A x P one d y d z equal surface integration A x, यहाँ पे पी टू का मान क्या है, पी टू का मान यहाँ पे देखिए, पी टू का मान एक्स टू वाई जेड है और पी वन का एक्स वन वाई जेड, तो पी वन और पी टू में उसका मान रख देंगे रख देंगे और पी टू का मान यहाँ पे एक्स टू वाई जेड हो गया, minus A x P one का मान है x one y z d y d z हो गया। और आगे देखिए surface integration A x x two y z, ये वाला जो डी वाई डी जेड है ऐड हो जाएगा इसके साथ, गुणा हो गुणा हो जाएगा तो ठीक है। ये कोष्टक है, ये कोष्टक है, कोष्टक के बाहर डी वाई डी जेड है तो दोनों के साथ ऐड होगा, ये डी वाई डी जेड हो गया, माइनस सरफेस इंटीग्रेशन ये वाला surface integration A x x one y z, ठीक है, एक्स वन वन है, x one y z d y d z है। तो यहाँ पे बिंदु P1, बिंदु P1 का मान एक्स वन वाई जेड है, एक्स वन वाई जेड है यहाँ पे भी। तो देखिए बिंदु P1 पर डी वाई डी जेड का मान माइनस डी एस एक्स आएगा और यहाँ पे बिंदु P2, बिंदु P2 में डी वाई डी जेड का मान प्लस डी एस एक्स आएगा। तो आगे इसका मान इस प्रकार से आएगा equal surface integration A x d S x, इस प्रकार से इसका मान आ जाएगा। यहाँ पे इस प्रकार से इसका मान आया है, ठीक है। Volume integration del A x upon del x d x d y d z equal surface integration A x d S x, इस प्रकार से इसका मान आया है ए एक्स का, ठीक है। ये वाला एक्स याद रखना, ये हमारा छठवां समीकरण है। तो इसी प्रकार से हमें जो ए वाई और ए जेड है, इसका भी मान लाना है, जिस प्रकार से हमने ए एक्स का लाया है, ठीक है, ए वाई ए जेड का। तो यहाँ पे आगे देखिए volume integration del A Y upon del Y D x d y d z equal surface integration A Y D S Y, ये हमारा सातवां समीकरण हो गया। सेम इसी प्रकार से हम लाए हैं जिस प्रकार से समीकरण छः को लाए हैं, और इसी प्रकार से volume integration del A Z upon del Z d x d y d z equal surface integration A Z d S Z, ये हमारा आठवां समीकरण हो गया। तो समीकरण छः सात आठ से इन्हें आपस में जोड़ने पर जोड़ देंगे समीकरण छः सात आठ को, तो volume integration del A x upon del x plus del A y upon del y plus del A z upon del z d x d y d z equal surface integration A x d S x plus A y d S y plus A z d S z. या तो हम ये वाला जो मान आया है इसको हम इस प्रकार से शो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो मान आया है ये किसके इक्वल है, ये डेल वेक्टर और ए वेक्टर की इक्वल है। आगे पहले हमने इसको सॉल्व किया था कि डेल वेक्टर और ए वेक्टर का मान इस प्रकार से आया था, ठीक है। उसी प्रकार d x d y d z का मान डी वी था इक्वल यहाँ पे सरफेस इंटीग्रेशन, और ये वाला जो मान आया है वो A vector dot d S vector के इक्वल था, ठीक है। तो ये था हमारा जो पहला समीकरण, जो पहला समीकरण था उसी को हमें प्रूव करना था, तो हमने प्रूव कर लिया है। यह था हमारा गॉस का डाइवर्जेंस प्रमेय। तो आपको थोड़ा भी हेल्प हुआ हो, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys.